नमस्कार दोस्तों आप लोगों का फिर स्वागत है हमारे इस चैनल में। मैं लली सर्मा अविकस ग्यान से। आज हम लोग discuss करेंगे कि DMIT क्या है, इसके लाब क्या है, इसे कौन कौन कर सकता है, इस business से कितना कमाया जा सकता है, ट्रैनिंग कैसे मिलेगा, कितना खर्चा आएगा, everything, marketing कैसे करें, कैसे earning हो सकती है और कितना कमाया जा सकता है और कौन-कौन और कैसे-कैसे इस बिजनिस को कर सकता है आज complete information के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है सबसे पहले बात करेंगे कि DMIT है क्या Dermito Glyphics Multiple Intelligence Test एक scientific study है जिसमें fingerprint pattern और brain के lobs को मिला कर इसको प्रतयार किया गया टेक्निक को Harvard Gardiner ने प्रतयार किया था उन्होंने अपने 40 साल इस study में लगाए और उन्होंने Harvard Gardiner ने इसकी theory को जनम दिया इसके पूरे principles को बताया कि कैसे हमारा fingerprint हमारे brain के lobs से मेज करता है और कैसे हम लोग एक बच्चे में एक व्यक्ति में उसके in-worn personality को identify कर सकते हैं एक व्यक्ति की in-worn potential उसकी personality को जाने में मदद करता है आखिर एक बच्चा कैसे सीखता है देखकर सुनकर पढ़कर उसका interest क्या है वो उसका in-worn talent क्या है उसकी strength क्या है उसकी weakness क्या है उसका mind का nature क्या है उसका कौन सा brain ज़्यादा dominant है ज़्यादा active है उसकी competencies क्या है उसकी छमता है क्या है efficiency क्या है वो किस sector में अपना career बना सकता है कौन से subject में ज़्यादा अच्छा better performance कर सकता है ये पूरा पाहत जाना जा सकता है इस study के द्वारा Harvard Gardner ने बताया कि आप finger print के pattern से एक बच्चे में एक व्यक्ति में उसके nature को, उसकी खूबियों को उसकी strength को जान सकते हैं और उसी के according उसका career decide कर सकते हैं उसके business कौन सक join करेगा ये decide कर सकते हैं इससे एक बच्चे की AQ, EQ, IQ, CQ और SQ पता कर सकते हैं विज्वाल, auditory, kinetik किक्टे द्वारा उसकी learning style को जाना जा सकता है जिसकी बज़े से वो वेस्ट performance दे सकते हैं, study में, job में competition के exams के इंदर आप सकते हैं कि ये एक MI इससे बच्चे के strength और उसकी bigness को जाना जा सकता है उसकी personal छमताओं को उसकी व्यक्तिगत छमताओं को जाना जा सकता है इस test के द्वारा जो बच्चे के नैकेवल study में, उसके career decide में भी जीवन के हर path में जहान decision लेना है उसकी brand की efficiency के साथ अगर लेगा तो ज़्यादा बैटे तरीके से perform करेगा अभी इतिहास राचा है उन सब लोगों ने अपनी earlier age में ही अपना वो talent को पहचान लिया और उसी पर अपना maximum time दिया maximum efforts दिया जैसे हम कह सकते हैं सचीन तेंदुकर वो तीन साल की age में ही किर्केट कहने लग गये थे उनके फादर ने उनके बड़े भाई ने उनके इनवान टालेंट को पहचान लिया तो उनको इस्टडी की जोर ना देकर उन्हें किर्केट पर फोकस रखा हम कैसे लता मंगेस कर को कि फादर ने पहचान लिया कि इनकी efficiency के वर सिंगिंग मर हैं तो उनको किसी और सेक्टर में करियर बनाने के लिए रवाब नहीं बनाया गया उन्हें किल सिंगर पर ध्यान दिया गया लेकिन आज मैग जिवम पैरेंट्स अपने बच्चों के इन बॉन टालेंट को पहचान ही नहीं पाते तो वो भेड़ चाल में उस कोर्स में उस जॉब में बेजते हैं उस बिजनिस में बेजते हैं जहां सभी लोग जा रहे हैं जबकि इस टेस्ट के दुआरा आप बच्चे का इन बॉन टालेंट पहचान का उसके करियर डिसाइड में हैल्प कर सकते हैं हम देखते हैं रूर रो या अर्वन एरिया जो हर जगे पैरेंट्स आज बड़े सचेत हो चुके हैं एजुकेटेड हैं वो बड़े अवेर हैं बच्चों की करियर को लेकर आज बो बात नहीं है तिक एवल ट्रैडिशनल जाना जा सकbreaker और उसकी according ही study pattern को decide किया जा सकें और उसके कैसे teaching करना है यह decide किया सकते हैं आज कर इस चीज को बहुत ज़्यादा यूज किया है आज हम देखते की देश में बहुत ज़्यादा high competition है parents बहुत आबेर है एक बीस्केन बच्चे की learning style पर बहुत ध्यान दिया जा रहा है उसके अकॉर्डिंगी कस्टमाइज स्टेडी पैटर्न तयार किया जा रहा है आज मार्केट में हाई कॉम्पेटिशन है इसका एक बच्चे की इन बॉंट और विसेश्थाओं को जानना पैचानना जरूरी होता है इसलिए टैस बहुत हाला कि मैं इस वीडियो में DM IT के बारे में उसकी बिसेश्था और लाब के बारे में जादा नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसके उपर मैं आलरडी वीडियो बना चुका हूँ अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारा वो वीडियो देखें जिसका मैं लिंक डिस् सकते हो और कैसे housewife retard person जिनकी पास ज्यादा investment करने को पैसा नहीं है time नहीं है ज्यादा मेहनत नहीं कर सकते physically मेहनत नहीं कर सकते तो वो कैसे अपना career बनाए कैसे tearing ले कितना खर्चा होगा कितने income होगी आज मेरा man target इस topic पर है बात करते हैं इस business को कौन-कौन कर सकता है मेरा माना है हर वो आदमी इस business को कर सकता है जिसका communication skill अच्छा है क्योंकि हमें इसके अंदर parents को उन्हें बताना होता है कि इस DMIT का need क्या है importance क्या है अगर आप इस बात को display कर पाते हैं लोगों को अपनी बात समझा पाते हैं तो वो हर आदमी इस business में आ सकता है हम देखें house wife, retard person, private teacher यनि कोई भी sector का विक्ती हो वो इसमें career बना सकता है emblem leaders के लिए भी बहुत अच्छा option है क्योंकि उनका network अच्छा होता है लोगों से connectivity अच्छी होती है वो अलगलग state और अलगलग cities में विजिट करते हैं तो वो काफी लोगों को इस project के बारे में बता कर अपनी अच्छीखासी income कर सकते हैं इस business को full time और part time दोनों किया जा सकता है इसमें कोई boundaries नहीं है आप अपने boss खुद बन सकते हैं आपका office का time खुद decide कर सकते हैं कि Sunday को करना या Monday को करना है evening में करना या morning में करना कब करना है कैसे करना है कितना time करना है सारा decision आपके हाथ में होता है और आपको कोई ना royalty दे रही है केवल one time ही आपको इस पद्दती को सीखना और जानना है इनके software इनके tools को purchase करना है और बहुत आसनी से कर सकते हैं तो आप एक play school चलाते हैं तो आप अपने school के अंदर compulsory से कर सकते हैं और बच्चों से parents से एक fees लेकर आप इसे चला सकते हैं और यदि आपने training लिया है अगर कोई individual इसका training लेता है तो school के साथ type up करके उनका एक commission ratio fix करके एक अच्छे खासी income कर सकता है जो इस वीडियो के last में में बताने वाला हूँ classes computer centers जिनका अपना एक client base है एक setup है एक office है वो भी इसमें बना सकते हैं वैसे तो इसमें office की ज़रूरत नहीं है आप विजिट करके दूसरे offices में दूसरे schools में टूसन classes में आप home to home या kitty parties के तुरू या competition के तुरू जहां पच्चों की gathering होती है वो हर जगे आप इसका benefits ले सकते हैं लोगों के इसका importance बात करते हैं इसका training कैसे होगा training के दोनों तरीके हैं आप online training भी ले सकते हैं और offline training भी ले सकते हैं यह नहीं offline training का means आप personally मेरे पास आकर center visit करके और full day one day का पूरा training program होता है मैं आपको trend करूँगा complete DMIT की training के लिए DMIT से scan कैसे करेंगे software को use कैसे लेंगे आप अपने report को generate कैसे करेंगे everything इसकी marketing कैसे करेंगे सब कुछ मैं आपको सिखाने वाला और अगर आपका part time नहीं है आप मेरे पास personally training के लिए नहीं आ सकते तो आप online training ले सकते हैं मैंने इसकी training देने के लिए कुछ video की series बनाई है कि DMIT proper है क्या counseling कैसे करना है DMIT का software को install कैसे क सिखाने है everything सब कुछ सिखाने के लिए video prepare किये हैं आप उन video के माधियम से सीख सकते हैं फिर भी कोई doubt हो तो आप हमें call कर सकते हैं और आप इसको चलाने के लिए आपके पास कुछ equipment होने चाहिए जैसे आपके पास laptop या computer होना चाहिए एक fingerprint scanner होना चाहिए वो कहां से लेना कै पास एक printer होना चाहिए वैसे तो printer तो आपको जलूत जब पड़ेगी जब आप physically report generate करके देते हैं लेकिन अगर आप PDF format में अगर उनके mobile या computer पर send करते हैं तो आपको print out की भी जलूत नहीं पड़ेगी अच्छा DMIT के अंदर दो परकार के software होते हैं एक client software होता है और एक report generator हो देती है जिससे आप बच्चों के data को scan कर सकते हैं और scan करने के बाद आपको scan copy को company को send करना परता है फिर वो company 300-400 रिपे पर बच्चे की report generate करने का अलेक्स से charges लेती है और आपको report generate करके देती है और आप से कहती है कि यह जो report generate होगी यह हम Singapore Taiwan कहा कहा से हम report लेके आएंगे ज देते ताकि आप ही scan करें आप ही report generate करें यानि आप किसी और company हम पर किसी पर को depend नहीं हो कहीं आपको एक रुपिया भी extra pay नहीं करना पड़े यह हम लोग करते अच्छा सबसे बड़ी बात क्या है कि हमारा जो report generator है ना वो 69 page का report generator है यानि आप इतनी बड़ी report generate कर सकते हो कु इसमें आपको 40th 30 page की report तो आई जाएगी extra भी बहुत सारा data आता है बहुत detailed में आता है जिसे आप अच्छे से explain कर सकते हो parents खुद भी समझ सकता है इसलिए यह report 69 page की हम लोग report generator आपको provide करते हैं और पर एक दूसरी बात हम आपको जो software देते ना open source में देते हैं OSS open source software software दो प्रकार की होते हैं एक logged होता है और एक open source में होता है कुछ company आपको logged software देती है जिसे आप pen drive के अंदर आपको logged करके दिया जाएगा उससे आप अपने computer में तो use कर सकते हैं लेकिन हम लोग आपको open source में software प्रवाइड करेंगे तब से बड़ी बात आप इससे कितना कमा स सकते हैं तो एक बच्चे से 1000 से 3000 रुपे तक पर रिपोर्ट का चार्ज लिया जाता है इस city city area को पर depend करता है बात आती है कि आपके पास client आएंगे कहां से तो आप स्कूल के साथ type up करें सबसे पहले स्कूल की principal honor को जाके समझाएं उन्हें इसका importance बताएं importance बताने के बाद एक commission share करें और आप जब भी schools के अंदर parents meeting हो तो वहाँ पर जाके parents को इस चीज को बहुत अच्छे से explain करें project के थुरू बताएं ये सारी slide में आपको दूँगा तो आप project बजाके parents को explain करें उनको आप तयार करें इस report के लिए वहाँ से भी आपको income निकलती है और आप school को भ सकते हैं जैसा handwriting competition, drawing competition इस पकार के आप एक competition रख दें जिसे बहुत maximum data आपके पास आजाएगा और वहां से भी आप अपनी business को निकाल सकते हैं अलावा social media, pamplet marketing, hoarding boards है, canopies हैं वो जो traditional माध्यम हैं वो तो आप use करेंगे कुछ और भी tricks हैं जो मैं आपको बताऊंगा जब आप parents के लिए free workshop रख सकते हैं, parenting रख सकते हैं, यानि parents को mobile की habit कैसे अटाएं, TV की habit कैसे अटाएं, इसके उपर आपने एक अपना lecture video तयार कर लो, नहीं है तो मैं आपको provide कर दूँगा, आप parents को free में दे, जब free में कोई चीज मिलेगी तो parents आते हैं, तो parenting के बाहने, free workshop के बाहने जब workshop complete हो जाए, आपका एक या दो गंटे का, तब आप parents को बोल सकते हैं, कि आप बचों का DMIT भी कराओ, यानि कहने का मतलब यह हुआ, तो कोई भी माध्यम हो, पहले आपका एक network तयार हो, लोग आपके पास आए, जुड़े, तो लोग अबे कासी या बैदिक मेहत या head writing क प्रोग्राम चला रहे हैं, वो लोग भी इस पखार के DMIT प्रोग्राम को लेकर अपने income बढ़ा सकते हैं, जिनके पास ज़्यादा बच्चे नहीं हैं, ज़्यादा income नहीं हैं, या आप वो चाते हैं कि कुछ और extra भी किया जाए, अपने setup के उपर, तो आप अपना brand बनाए हम आपको open source में देंगे, पूरा training देंगे, उसके बाद उस प्रोग्राम को sell करें, आप अपने आजपास पे districts को cover करें, वहां के computer center, institute को जाकर प्रोग्राम को sell करें, या direct services दे, client report निकाले, यानि कह सकते हैं, कमाने के options बहुत हैं, बस आपको मेहनत करनी हैं, और अधिक जा decisions हैं, कम हमारे batches बन रहे हैं, और भी कुछ doubt है, तो आप हमें call करके, सारी जानकारी ले सकते हैं, तो तुरंद decision लीजिए, और इस बहुत तेजी से बढ़ने वाले business में, आप अगर जलनी से इंटर हो जाएंगे, तो एक अच्छी income भी कर सकते हैं, धन्य रहाएं